हरियाणा सरकार में राज्य की हाई लेवल मीटिंग कोरोना के ऊपर जो हुई है अभी अभी वो ख़त्म हुई है और उसके अंदर सरकार ने क्या फैसला लिया है ये हम देखेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को पूरा देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि कोई भी अपडेट हरियाणा से जुड़ी हुई आपसे छूट ना सके और वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिए। आज हरियाणा की हाई लेवल मीटिंग हुई है और इस मीटिंग में राज्य लेवल की मॉनिटरिंग कमेटी की बैठक हुई है। हरियाणा में लॉकडाउन होगा या नहीं होगा, इस पर विचार किया गया इसमें और इसमें गृह मंत्री अनिल विज ने कहा है कि लॉकडाउन नहीं किया जाएगा। जी हाँ, लॉकडाउन की कोई भी स्थिति अभी नहीं है और मजदूरों को भी कहा गया कि अभी अपने घरों में ना जाएं। होम आइसोलेशन वाले लोगों को डॉक्टर की टीम्स घर घर जाकर देंगी दवाओं की किट और दवाइयों और ऑक्सीजन की हरियाणा में कोई भी कमी नहीं है। धार्मिक आयोजनों पर प्रतिबंध लगा दिया गया है और बयालीस फीसदी आईसीयू में बेड्स अधिकृत हैं। हरियाणा की ज़मीन पर बैठे किसानों का कोरोना टेस्ट कल से किया जाएगा और किसानों को वैक्सीनेशन भी दी जाएगी। तमाम मेडिकल कॉलेज में क्रिटिकल कोरोना सेंटर बनाने के निर्देश दिए और हर तरह की सुविधा वहां मुहैया करवाई जाएगी। जी हाँ, अब जो किसान वहां धरने पर बैठे हैं उनका भी मेडिकल टेस्ट, कोरोना टेस्ट किया जाएगा। इलेक्टिव सर्जरी कल से बंद कर दी जाएगी और कुंभ मेले में से जो भी आदमी लौटेंगे उनका कोरोना टेस्ट करवाना अनिवार्य है। और हरियाणा में अभी लॉकडाउन का कोई भी विचार नहीं है। हरियाणा में कोई पलायन नहीं, तमाम तरह के कार्यक्रम चाहे राजनीति हो या धार्मिक हो, सब पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। कल से हरियाणा के हॉस्पिटल में इलेक्टिव सर्जरी बंद कर दी गई है और हमें डॉक्टर चाहिए जो घर घर जाकर मरीजों को दवाई दे। ये निर्णय लिए गए हैं कुछ। इस मीटिंग के जो निर्णय थे वो हमने आपको बताए हैं। और कोरोना अब की बार जो सेकंड स्ट्रेन आई है बहुत ज़्यादा घातक है, इसलिए अपने घरों में रहिए, मास्क का यूज़ कीजिए, मास्क ज़रूर लगाइए जब भी घर से बाहर निकलें। और अब तो डॉक्टर्स ने ये भी कह दिया है कि ये कोरोना हवा में भी फैला हुआ है, तो सुरक्षित रहिए, मास्क लगाइए। Thank you.